उधारण दो एक सीधी दिवार पर सीड़ी इस प्रकार रखी गई है कि वह जमीन से 60 अंश का कोण बनाती है यदि सीड़ी का पादबिंदु दिवार से 4 मीटर दूरी पर हो तब सीड़ी की लंबाई ग्याद किजिए हल माना कि एसी सीड़ी है जिसकी लंबाई एक्स मीटर है अर्थात एसी बराबर एक्स मीटर दिया गया है कि सीड़ी का पादबिंदु ए दिवार से 4 मीटर की दूरी पर है अतहा त्रिभुच ए बी सी में ए बी बराबर ए बी बराबर हमारे पास 4 मीटर है तथा कोण बी ए सी जो है प्रेश्ण दूसर साट अंच दिया है तब कोण साट अंच बराबर हम क्या लिखेंगे कोण जो होता है वो होता है अधार बटा कर्ण तो अधार हमारे पास है ए बी और कर्ण है हमारा एसी अब हम यह जानते है यह कोण साट अंच का मान जो होता है वो एक बटा दो होता है तो कोण साट अंच के स्थान पार हमने लिखा एक बटा दो बराबर ए भी जो है हमारा चार मीटर है तो ए भी के स्थान पे चार मीटर बटा एसी को हमने प्रश्ट में शुरुवात में एक्स माना था एक्स मीटर तो एसी के स्थान पे एक्स मीटर या जब हम एक्स को तीरियाग गुणा करेंगे बायपक्ष में तो एक गुणा एक्स बराब X का मान 8 आएंगा तो इस तरह से X बराबर 8 मीटर तो हमने ग्याद किया कि सीड़ी की लंबाई एसी जो है वो 8 मीटर हमने ग्याद की तो अतहां सीड़ी की लंबाई 8 मीटर होगी तो यह ही सुधारण का हल है